नमस्कार, वैष्णवी इजी लाइफ में आप सबका स्वागत है।
आज हम Giloy ka kadha बनाएँगे। गिलोय के काढ़ा पीने से इम्यूनिटी काफ़ी बढ़ता है और वायरल इन्फेक्शन में भी ये काफ़ी फ़ायदा करता है। जैसे बुखार हो, सर्दी हो, खांसी हो, गले में खराश हो तो इसका काढ़ा बनाकर पिएँ तो बहुत फ़ायदा करता है ये। इसमें काफ़ी मात्रा में आयरन और विटामिन भी होता है, फैट भी होता है इसमें, प्रोटीन भी इसमें होता है, कार्बोहाइड्रेट भी होता है। ये बहुत फ़ायदा करता है। जैसे बुखार का सीज़न हो, समय समय पर सीज़न जब बदलता है तो बुखार होता है बहुत लोगों को, सर्दी खांसी होती है तो बहुत फ़ायदा करता है इसका काढ़ा। ये सूखा हुआ है, चाहे तो इसे गमले में भी लगा लें, ये सूखा है, हरा भी ले सकते हैं। पहले इसे थोड़ा सा धो लेंगी। इसकी लकड़ियाँ आप हरा या सूखा जैसे भी हो वैसे ही यूज कर सकते हैं। ये पंसारी की दुकान पे आसानी से मिल जाता है। जिस दुकान से आप आटा चावल दाल लेते हैं, आप गिलोय बोलेंगे तो वो दे देते हैं। दो तीन बार साफ पानी से धो लें, क्योंकि सुखाने पर धूल मिट्टी पड़ जाती है। अब इसको हम तोड़ लेंगे, थोड़ा छोटा टुकड़ा कर लेंगे, ज़्यादा मोटा मोटा है ऐसे। इसको मैं ऐसे कूट कर एकदम छोटा छोटा टुकड़ा कर ली हूँ, आप देख पा रहे होंगे। जल्दी से फूल जाएगा। एक बर्तन ले लेंगे, इसमें डाल लेंगे। ये जो सूखी गिलोय की डंडियाँ मैं ली थी, पचास ग्राम ली हूँ। ढाई सौ एम एल पानी डाल दी हूँ। ये सूखी टहनियाँ थी गिलोय का, इसलिए भिगाना पड़ रहा है। यदि आपके पास हरा हो तो हरा को भिगाना नहीं है, उसे तुरंत ही छोटा टुकड़ा काट के बना सकते हैं। इसे कम से कम आधा घंटा नहीं तो एक घंटे के लिए भिगा कर मैं इसी तरह छोड़ दे रही हूँ, फिर बनाऊँगी। लगभग एक घंटा हो गया इसे भिगाए। ये काफ़ी फूल चुका है, पानी का कलर भी चेंज हो चुका है, आप देख पा रहे होंगे। अगर तोड़ के नहीं डालेंगे तो इतना जल्दी पानी का कलर चेंज नहीं होगा। इसका फ्लेवर आ चुका है इस पानी में। इसमें हम इस काढ़े को बनाएंगे। पलट ले रहे हूँ पानी सहित, और ये गिलोय के जो टुकड़े हैं इसको भी। इसमें मैं एक कप पानी और डाल दे रही हूँ। टोटल 500 एम एल पानी मैं इसमें डाल दी और इसको पकाएंगे, आधा करेंगे, मतलब आधा पानी जलाना है। काली मिर्च है दस दाने ये हैं डाल देंगे और सात आठ लौंग डाल देंगे। ये अदरक है, अदरक को धोकर साफ कर लें। काली मिर्च अदरक वगैरह को कूट लेंगे इसमें। इसको अच्छी तरह से कूट ले रहे हूँ।
इसको भी इसी में डाल देंगे। काली मिर्च, लौंग, अदरक। ये तुलसी का पत्ता है। सर्दी खांसी में या वायरल बुखार में ये तुलसी बहुत फ़ायदा करती हैं। तुलसी के भी काढ़ा पीना चाहिए। तो इसे मैं धो ली अच्छी तरह से और इसी में डाल ले रही हूँ। अब गैस ऑन कर दी हूँ। इसे इसी तरह से पकने देंगे। गैस मीडियम कर लेंगे, नहीं तो पानी उबल के बाहर आ जाएगा। इतना इसे पकाना है जो पानी रखे हैं आधा रह जाए। जैसे आप गिलास से रख रहे हैं, दो गिलास पानी अगर आप डाल रहे हैं काढ़ा बनाने के लिए तो एक गिलास जला दें, एक गिलास पानी रह जाए, इतना पकाएंगे। पानी उबल चुका है, थोड़ा सा इसमें झाग हो जाता है। जब गिलोय को पकाओ उसमें झाग थोड़ा उठता है। अगर ये पक जाएगा तो झाग नहीं रहेगा। झाग जो आप देख रहे हैं ना सफ़ेद सफ़ेद, ये ख़त्म हो जाता है। और गैस इतना तेज़ रखें कि उबल कर पानी बाहर ना निकले, क्योंकि इसमें गिलोय वगैरह का सारा फ्लेवर आ चुका है। तो इसे इसी तरह से हम गैस मीडियम करके पका ले रहे हैं और इसे ढके ना, अगर ढक देंगे तब भी पानी बाहर आ जाएगा। अच्छी तरह से काढ़ा पक चुका है, लगभग आधा रह गया है। पहले इतना बराबर यहाँ तक पानी था, अब काफ़ी कम हो चुका है और कलर भी चेंज हो चुका है पानी का, आप देख पा रहे होंगे। गैस ऑफ कर रही हूँ, उसके आगे बता रही हूँ आपको क्या करना है। इसे छान लेंगे, इसे हटा देंगे। अब आप इस काढ़े को पी सकते हैं सुबह और शाम, पचास और सौ एम एल के बीच में ले सकते हैं। सुबह भी ले लें और शाम को। कैसे भी बुखार, खांसी या कफ जमी हो, जो बलगम जम जाता है गले में, सब में फ़ायदा करता है। आप इस तरह से लें। आप इस तरह से Giloy ka kadha बनाएं और अपने फैमिली और मित्रों में भी शेयर करें। अगर किसी को जो वायरल बुखार चल रहा है हुआ होगा तो बहुत आराम मिलेगा, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा करता है ये। सुबह शाम दोनों टाइम लें, पचास से सौ एम एल के बीच में। अगर ये आपको हरी टहनियाँ मिल जाए तो उसका भी बना सकते हैं, उसको भिगाने की ज़रूरत नहीं है, उसे छोटा-छोटा करके और मिक्सी में थोड़ा पीस लें तो उसका भी बना सकते हैं। नहीं तो सूखा तो आराम से मार्केट में मिल ही जाता है।
कोई शीशे का बर्तन हो या गिलास हो, उसी में भी आप इसे डाल कर रख सकते हैं और इसे ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन तक यूज़ कर सकते हैं। काढ़ा आप ज़्यादा दिन के लिए बना के ना रख लें, जैसे पंद्रह दिन, हफ्ता दस दिन के लिए आप बना लें, ऐसे बना कर ना रखें। अगर डेली बना के पी सकें तो ठीक है, नहीं तो दो दिन तक आप इस काढ़े को पी सकते हैं। दो दिन से ज़्यादा ना रखें क्योंकि स्मेल आने लगती है और बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा करता है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, कमेंट करना ना भूलें। अगर हमारे चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए, मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ। और बेल आइकन बटन दबा लेंगे तो हमारे लेटेस्ट रेसिपी के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे।